Hello everyone, welcome you all to Parcham classes. I am Janvi and I take burning issue section. हमारी क्लासेस वीकली ट्यूसडे और फ्राइडे को शेड्यूल्ड रहती हैं। प्रीवियस क्लासेस को देखने के लिए आप हमारे चैनल पे बनी हुई Burning Issue की प्लेलिस्ट पे जा सकते हो। से आज हम डिस्कस करने वाले हैं Asian Games 2023। यहाँ पर 1951 के पहले की अगर हम बात करें तो जितनी भी एशिया के अंदर कंट्रीज़ थीं वो मोस्टली किसी न किसी कॉलोनी का हिस्सा थी और इंडिपेंडेंट नहीं थी। इस कारण से हम देखते हैं कि जो Asian Games की शुरुआत होती है वो कुछ 1938 के बाद से देखने को मिलती है, जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड जो है वो ख़त्म होती है। तो इस पूरे वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Asian Games की हिस्ट्री क्या है, कब से इसकी शुरुआत हुई, साथ ही साथ Asian Games जो है 2023 का ये किस जगह पे यहाँ पे कंडक्ट किया गया है चाइना के अंदर और क्या मैस्कॉट है इसका, इंडिया का क्या प्रदर्शन रहा है Asian Games 2023 में, उस पे बात करेंगे हम। देखिए, लास्ट सेशन में मैंने क्वेश्चन पूछा था बैलिस्टिक मिसाइल के बारे में, तो यहाँ पे दिए गए स्टेटमेंट्स की अगर हम बात करें तो पहली स्टेटमेंट सही है, ये एक लॉन्ग रेंज की मिसाइल होती है। दूसरी स्टेटमेंट गलत है क्योंकि आपको पता है बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो हमेशा अर्थ के एटमॉस्फेयर से के बाहर जाती है और वापस टारगेट को हिट करने के पहले एटमॉस्फेयर के अंदर री एंट्री लेती है। थर्ड स्टेटमेंट आपका बिल्कुल ही सही है, पृथ्वी, अग्नि और धनुष तीनों ही एक बैलिस्टिक मिसाइल हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा सी, 1 एंड 3। देखिए, अगर हम Asian Games की बात करें तो ये एक मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट है, यानी कि इस गेम्स यहाँ पे इस पूरे के पूरे इवेंट के अंदर कई टाइप के यहाँ पे स्पोर्ट्स रखे जाते हैं। 4 साल के अंतराल पे ये पूरा का पूरा गेम जो है वो ऑर्गेनाइज किया जाता है। देखिए, अगर हम बात करें तो Asian Games के पहले यहाँ पे फार ईस्ट चैंपियनशिप गेम्स हुआ करते थे। ये गेम्स जो है 1912 में इनकी शुरुआत हुई और ये जापान, फिलीपींस, चाइना इन तीनों कंट्रीज़ ने मिलकर इसकी शुरुआत की। 1913 में फॉर the first time जो है यहाँ पे मनीला के अंदर इस गेम को ऑर्गेनाइज किया गया और इसमें उस टाइम पे 6 पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज़ थी। लेकिन 1934 जैसे ही आता है तो हम देखते हैं कि चाइना और जापान के बीच में वॉर होती है, यानी कि जो सेकेंड साइनो जापानीज वॉर होती है उसके कारण जो है चाइना इस गेम से विड्रॉल कर लेता है। और 1938 में हम देखते हैं कि जो फार ईस्टर्न गेम्स होते हैं वो पूरी की पूरी तरह से कैंसिल कर दिए जाते हैं और आगे आने वाले समय के लिए डिसकंटिन्यू कर दिए जाते हैं।
नेक्स्ट, लेकिन जब वर्ल्ड वॉर ख़त्म होती है तब एशिया के अंदर कई सारी जो कंट्रीज़ हैं वो सॉवरन हो जाती हैं, यानी इंडिपेंडेंट हो जाती हैं। उसके बाद 1948 का जो समर ओलंपिक्स आता है उसमें चाइना, फिलीपींस और इवन इंडिया भी ये बात कहता है कि हमें एक Asian Games को जो है कंडक्ट कराना चाहिए। इससे क्या होगा कि आपस में एक स्पोर्ट्स स्पिरिट भी बढ़ेगी और एक कल्चरल एक्सचेंज भी होंगे कंट्रीज़ के बीच में। तो यहाँ पे 13 फरवरी 1949 को फाइनली एशियन एथलेटिक फेडरेशन को जो है बनाया जाता है और न्यू दिल्ली के अंदर इसका इनॉग्रेशन किया जाता है। 1951 में for the first time Asian Games को ऑर्गेनाइज किया जाता है न्यू दिल्ली के अंदर। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप इसे नोट डाउन कर लेंगे। देखिए, इस बार का जो Asian Games रहा है वो इंडिया के पर्सपेक्टिव से बहुत ही अच्छा रहा है। हमने यहाँ पे 100 का रिकॉर्ड जो है वो तोड़ा है, इसलिए Asian Games से रिलेटेड हर एक फैक्ट जो है हमें पता होना चाहिए, क्योंकि किसी भी एग्जामिनेशन में ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। सी नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर फाइनली जो है ये जो Asian Games फेडरेशन थी वो आगे चल के ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया की बॉडी में यहाँ पे उसको रीनेम कर दिया जाता है और अब से लेकर जो है यहाँ पे ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया he Asian Games को ऑर्गेनाइज करती है। देखिए, Asian Games का जो पर्सपेक्टिव है, जब इसकी शुरुआत हुई 1951 में, उसके बाद धीरे-धीरे आने वाले समय में हम देखते हैं ओवर द ईयर्स यहाँ पे कई सारे और स्पोर्ट्स ऐड किए जाते हैं, जैसे कि आपका एशिया का जो आपका लो लोकल स्पोर्ट्स है, रीजनल स्पोर्ट्स है, कबड्डी हो गया, स्विमिंग हो गया, बास्केटबॉल, एथलेट्स, इस टाइप की चीज़ें भी यहाँ पे ऐड ऑन की जाती हैं और काफ़ी और सारी कंट्रीज़ भी यहाँ पे Asian Games में आके पार्टिसिपेट करने लगती हैं। अगर आप देखोगे तो धीरे-धीरे Asian Games का जो लेवल है वो इतना बढ़ गया है कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने फाइनली इसको पूरे वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट जो है मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट आ, मतलब बताया इसे। देखिए, ओलंपिक्स के बाद अगर सबसे दूसरा कोई बड़ा स्पोर्ट्स इवेंट है तो वो है Asian Games. ये भी चीज़ हमें याद रखनी है कि ये second largest multi sports event है पूरे वर्ल्ड का। यहाँ पे कई सारे नए नए स्क्वैश, टेनिस और क्रिकेट जैसे अभी आप देखोगे कि इस साल हमारी जो इंडियन मेंस क्रिकेट टीम थी उसने भी Asian Games में डेब्यू किया। तो इस तरीके की चीज़ें हम लगातार देखते आ रहे हैं कि कुछ ना कुछ नया उसमें जुड़ता जा रहा है। सी, Asian Games में कई बार पॉलिटिकल और जियो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंसेस भी देखने को हमें मिले हैं। जैसे कि यहाँ पे 1962 के दौरान जब इंडिया और चाइना के बीच में वॉर चल रही थी, उस समय पर भी यहाँ पे Asian Games को कैंसिल कर दिया गया था। 1970 में हम अगेन देखते हैं कि Asian Games को जो है वो ईरान में कराया जाता है, बिकॉज बैंकॉक और थाईलैंड में कुछ पॉलिटिकल अनरेस्ट की स्थिति चल रही थी।
देखिए यहाँ पर नाइन कंट्रीज जो हैं अभी तक टोटली पूरा होस्ट कर चुकी हैं Asian Games को, और 46 नेशंस जो हैं आज तक की डेट में यहाँ पे Asian Games में पार्टिसिपेट करते हैं। वही अगर हम देखें तो इजराइल भी एक ऐसा देश था जो कि 1974 के पहले यहाँ पे Asian Games में हिस्सा लिया करता था, लेकिन यहाँ पर इजराइल को बैन कर दिया गया और 1974 के बाद से इजराइल के पार्टिसिपेशन को हटा दिया गया। इस साल अगर हम देखें तो 2023 का जो गेम है वो China के अंदर Hangzhou सिटी के अंदर ये कंडक्ट कराया जा रहा है। देखिए जो भी होस्ट सिटी होती है, जो भी पूरे के पूरे Asian Games को ऑर्गेनाइज कराती है, उस वही साथ में ये कॉमन सी चीज़ है कि एशियन पैरा गेम्स को भी ऑर्गेनाइज कराती है। ये जो है 2010 से चला आ रहा है कि जो भी कंट्री आज से Asian Games को होस्ट करेगी वो सेम का सेम एशियन पैरा गेम्स को भी होस्ट करेगी। दो कहीं चार्टर में इस चीज़ को मैंडेटरी नहीं किया गया है कि ऐसा करना ज़रूरी है, बट एक कॉमन तरीके से इसे एज अ रूल एक्सेप्ट कर लिया गया है, तो हमें ये भी चीज़ ध्यान में रखनी है। एशियन पैरा गेम्स आपको पता है कि जो डिसेबल हैं उनके लिए कराई जाती है, वो एथलीट्स इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें तो कोविड के दौरान जो है इसे कंडक्ट होना था 2022 में, लेकिन कोविड की वजह से डिले हो गया और फाइनली जो है अब जाके सितंबर 23 से 8 अक्टूबर तक जो है China के अंदर इसे कंडक्ट कराया जाएगा। भारत की तरफ से टोटल 655 मेंबर्स जो हैं इस पूरे गेम्स में हिस्सा ले रहे हैं ओवरऑल, और ये इस साल जो है ये 19th addition हम देख रहे हैं Asian Games का। देखिए अगर हम बात करें तो भारत ने टोटल जो है 107 मेडल यहाँ पे हासिल किए हैं, जिसमें 28 गोल्ड है, 38 सिल्वर हैं, 41 ब्रॉन्ज मेडल्स हैं। अगर बात करें मैस्कॉट्स की तो यहाँ पर देखिए थ्री मैस्कॉट्स को लॉन्च किया गया। कौन कौन से मैस्कॉट्स हैं यहाँ पे? देखिए चंचन है, कॉन्ग कॉन्ग है और लियांग लियांग है। यहाँ पे थ्री मैस्कॉट्स हैं। टोटली कलेक्टिवली इन्हें कहा जाता है मेमोरीज ऑफ जियांगांग। देखिए ये जो मेमोरीज ऑफ जियांगांग है ये एक बहुत ही फेमस जो है तांग डायनेस्टी China में हुआ करती थी। तांग डायनेस्टी के एक पोएट थी बाई जुई, उनकी जो है पोयम से लिया गया है मेमोरीज ऑफ जियांगांग शब्द जो है। तो यहाँ पर इन थ्री मैस्कॉट्स को आप देख सकते हो इमेज में, यहाँ पर आ, आ, ये थ्री मैस्कॉट्स हैं इस बार Asian Games के, और तीनों अलग-अलग चीज़ों को यहाँ पे हाईलाइट करते हैं। बेसिकली अगर आप इन तीनों को देखोगे तो इन तीन ये थ्री मैस्कॉट्स जो हैं तो पूरी की पूरी जो आपकी सिटी है Hangzhou की, उसके जो हेरिटेज है उसको रिफ्लेक्ट आउट करते हैं। देखिए यहाँ पे जो लियांग लियांग है वो वेस्ट लेक है, एक हेरिटेज साइट है China में वेस्ट लेक।
ये आप देख सकते हो इमेज में, ये है आपकी वेस्ट लेक, तो ये इसको रिप्रेजेंट करते हैं। कॉन्ग कॉन्ग जो है ये एक आप देख सकते हो इमेज में यहाँ पर, ये एक एंशियंट रिमेन्स है लियांगजू सिटी की, ये एक एंशियंट सिटी रही है चाइना में, उसकी चीज़ों को यहाँ पे रिफ्लेक्ट आउट करता है। और जो चेन चेन है यहाँ पे बीजिंग Hangzhou ग्रैंड कैनाल है, वो भी एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, उसको रिफ्लेक्ट आउट करता है। तो आप देख सकते हो कि तीनों मैस्कॉट्स उस सिटी की तीनों हेरिटेज साइट्स को जो है यहाँ पे रिफ्लेक्ट आउट कर रहे हैं। अब हम बात करेंगे भारत की, भारत का कैसा प्रदर्शन रहा। देखिए सबसे पहले जो है 2023 के पहले हमने 2018 में जो है सबसे ज़्यादा यहाँ पे मेडल्स पाए थे, जिसका नंबर था 70। यहाँ पे 14 डे का, 14 दिन तक ये पूरा का पूरा इवेंट चला है, लेकिन हम देखेंगे कि इंडिया ने जो लास्ट खेला है वो अक्टूबर सेवेंथ को यहाँ पे लास्ट खेला है। इंपॉर्टेंट चीज़ एक चीज़ ये है कि यहाँ पर जो एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो 100 मेडल था वो किस चीज़ के लिए यहाँ पे भारत को दिया गया, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि इस 100 मेडल से ही यहाँ पे हिस्ट्री जो है पूरी की पूरी यहाँ पे रिकॉर्ड तोड़ा गया है। तो यहाँ पे आप ब-, देखोगे कि वुमेन कबड्डी टीम, इन्हें जो है 100 मेडल Asian Games का मिला, इन्होंने चाइनीज ताइपे को डिफीट किया था। उसके बाद इंडियन मेंस क्रिकेट टीम को भी यहाँ पे गोल्ड मेडल, अ, हासिल होता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे भारत को for the first time badminton में यहाँ पे गोल्ड मेडल हासिल हुआ है। सात्विक साईराज और, और चिराग शेट्टी ये मेंस डबल पेयर में यहाँ पे इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है, इन्होंने साउथ कोरिया को हराया है। नेक्स्ट आप देखोगे यहाँ पे इस बार का जो हमारा स्लोगन था इंडियन ओलंपिक, अ, एसोसिएशन का और मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स ने जो लॉन्च किया था वो है अब की बार 100 पार। ये भी चीज़ ध्यान रखनी है हमने, ये स्लोगन जो है लॉन्च किया गया था। देखिए मैंने यहाँ पे टेबल्स प्रोवाइड करा दी हैं पूरे 107 मेडल्स की, किसे किसे कौन कौन सा मेडल मिला है और किस एथलीट के लिए मिला है। यहाँ पे आज की पीडीएफ आप बिल्कुल भी मिस आउट मत करना, पूरी की पूरी यहाँ पे डिटेलिंग की पीडीएफ मैंने, अ, यहाँ पे अटैच कर दिया है चार्ट। पीडीएफ आप कहाँ से अवेल करोगे, आप हमारी वेबसाइट पे जाओगे Parcham classes dot in, Parcham classes dot in पे जाओगे, वहां से आपको पीडीएफ मिल जाएगी, आप डाउनलोड कर लोगे। सी देखिए अगर हम बात करें पूरे वर्ल्ड की तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जो है वो चाइना को मिला है, 201 गोल्ड मेडल। और उसके बाद हम देखेंगे सबसे ज़्यादा मेडल मिला है जापान को, गोल्ड मेडल की हम बात कर रहे हैं, 52 गोल्ड मेडल जापान को मिला है, 42 यहाँ पे साउथ कोरिया को, और इंडिया है फोर्थ पोजीशन पे 28 मेडल के साथ। इंपॉर्टेंट चीज़ है देखिए इंडिया की फोर्थ पोजीशन है गोल्ड मेडल में भी अगर हम बात करें तो इंडिया जो है फोर्थ नंबर पे आ रहा है यहाँ पे।
टोटल अगर हम मेडल्स देखें तो चाइना ने 383 मेडल्स हासिल किए हैं, 118 मेडल, 188 मेडल यहाँ पे जापान को मिले हैं, 190 यहाँ पे साउथ कोरिया को मिले हैं और 107 जो है इंडिया को मिले हैं। इस बार सिर्फ चार ऐसी कंट्रीज हैं जिन्हें 100 से ऊपर मेडल जो है मिले हैं, अगर आप देखोगे जितनी भी पूरी की पूरी पार्टिसिपेंट कंट्रीज यहाँ पर हैं। देखिए अगर हम बात करें यहाँ पे शूटिंग में, यहाँ पर Asian Games के अंदर 22 मेडल, सबसे ज़्यादा जो मेडल लेके आए हैं वो है हमारे शूटिंग के आपके एथलीट्स में मिले हैं। देखिए आखिर 100 मेडल में हमें ये भी चीज़ ध्यान रखनी होगी कि कौन से फील्ड का कंट्रीब्यूशन कितना है, क्योंकि ये सारी चीज़ें भी एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। तो हमें ध्यान रखना है कि यहाँ पे शूटिंग में हमें 22 मेडल मिले हैं। उसके बाद अगर आप देखोगे तो जैवलिन थ्रो में टोटल हमें 6 गोल्ड मेडल मिले हैं और 14 सिल्वर और 9 ब्रॉन्ज मिले हैं। आर्चरी का अगर हम कंपटीशन देखें तो वहाँ पे हमें 4 गोल्ड मेडल्स देखने को मिले हैं। साथ ही साथ यहाँ पे क्रिकेट और कबड्डी टीम को दो-दो गोल्ड मेडल मिले और मेन हॉकी जो टीम थी उसको भी यहाँ पर जो है गोल्ड मिला है। और साथ ही साथ इन लोगों ने पेरिस के 2024 का जो ओलंपिक्स होने वाला है उसके लिए भी यहाँ पे ये लोग जो है एलिजिबल हो गए हैं। नेक्स्ट देखिए हमें स्क्वैश, टेनिस और एक्सट्रेन में 28 गोल्ड मेडल्स मिले हैं। तो यहाँ से भी काफ़ी ज़्यादा अमाउंट के मेडल्स हमें देखने को मिलेंगे। अगर हम पूरे टैली मेडल की बात करें तो यहाँ पे 74 जो कोटाज हैं, यहाँ पर देखिए अलग-अलग सेक्टर में अलग-अलग जो स्पोर्ट्स इवेंट होते हैं तो उसमें जो एथलीट परफॉर्म करते हैं, जो जीतते हैं, साथ ही साथ कुछ वो पेरिस में जो ओलंपिक्स होने वाले हैं या फिर जो भी अपकमिंग ओलंपिक्स होंगे उनमें उनकी सीट्स जो हैं वो रिजर्व कर दी जाती हैं। तो यहाँ अगर हम देखें तो 107 मेडल के साथ साथ यहाँ पर आप देखोगे कि 74 जो हमारे एथलीट्स हैं वो 74, 2024 में हो रहे पेरिस ओलंपिक के लिए भी क्वालिफाई हो गए हैं। तो यहाँ पे कौन-कौन सी कैटेगरी से कितना कोटा आया है हम एक बार ये देख लेते हैं। देखिए 6 आया है आर्चरी से, 10 स्विमिंग, 34 बॉक्सिंग, 2 हॉकी, 10 यहाँ पर आपका आया है मॉडर्न पेंटलॉन से, यहाँ पे 6 सेलिंग से आया है, 2 वाटर पोलो से आया है। इंडिया ने यहाँ पे 6 कोटा, जिसमें कि 4 जो है अकेले आप देखोगे बॉक्सिंग कैटेगरी से आए हैं। कौन कौन है ये देखिए, निखत जरीन है यहाँ पे, प्रीति पवार, प्रवीण हुड्डा और लोवलीना। साथ ही साथ देखिए किशोर जीना और यहाँ पे मेंस की जो हॉकी टीम है उन्होंने भी यहाँ पे एक एक कोटा यहाँ पे जीता है, वो भी एलिजिबल हुए हैं 2024 पेरिस ओलंपिक्स के लिए। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर मैंने एक और पीडीएफ अटैच कर दी है, इसमें जो है आप देखोगे इस टेबल में कि कौन सी कैटेगरी का जो इवेंट था उसमें कितने मेडल मिले। आप देखो हाईएस्ट जो था वो शूटिंग से हमें मिला। उसके बाद देखोगे आप जो एथलीट्स कंपटीशन थे उसमें 29 मेडल्स हासिल हुए हैं। गोल्ड की अगर हम बात करें तो गोल्ड में भी जो 7 मेडल्स हैं वो भी हमें शूटिंग से हासिल हुए हैं। तो अगर आपसे सवाल आता है कि 2023 का जो Asian Games है उसमें सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल किस स्पोर्ट्स इवेंट में मिले हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा शूटिंग। और ओवरऑल हमें किसमें सबसे ज़्यादा मेडल्स मिले हैं, तो आप देखोगे यहाँ पे शूटिंग ही जवाब दोगे, क्योंकि देखिए ये एथलीट्स जो दिया हुआ है इसके अंदर कई सारे और अलग-अलग कैटेगरीज के, अ, आपके स्पोर्ट्स इवेंट ऑर्गेनाइज कराए जाते हैं। फिर उसके बाद आप यहाँ पे देखो पूरा का पूरा जो ये आपका पीडीएफ है अवेल हो जाएगा, आप इसे जाके ले लेना। मैं फिर से याद दिला रही हूँ हमारी वेबसाइट parcham classes dot in से। Now coming to next segment of our video. आज का जो क्वेश्चन है मैंने पूछा है कि ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। आपके ऑप्शंस हैं Bangkok Thailand, Jakarta Indonesia, Kuala Lumpur Malaysia, Kuwait City Kuwait के अंदर। आप सभी इसका आंसर कमेंट सेक्शन में करो। So that's all for today. Till then, take care.